देर स्टुडेंट्स आप सभी खा इंग्लिश के इस नए वीडियो में हर्दिक स्वागत आज का अपना टोपिक है नोटिस राइटिंग नोटिस राइटिंग का क्वेश्चन आरबियसी चीबियसी दोनु बोल्ड में अक्षक पूचा जाता है नोटिस राइटिंग बनाते समय हमें किन-किन बिंदू का ध्यान रखना चीए की पॉइंट्स जो की बोल्ड में दिखाई दे रहे हैं एक-एक बिंदू का विष्टार से अध्यान करते हैं आरबियसी बोल्ड में फॉर मार्क्स फॉर मार्क्स का एक क्वेश्चन बनता है नोटिस राइटिंग इसका फॉस्ट की पॉइंट है वर्ड्स लिमिट आरबियसी बोल्ड शिनर क्लास के लिए इसके वर्ड लिमिट फिफ्टी वर्ड्स रकी गई है पचास सब्द पचास सब्द के अंधर अपना नोटिस राइटिंग कम्प्लीट हो जाना चाहिए दूसरा इन प्रोपर फॉर्मेट इसके लिए एक बोक्स होता है उसके अंदर हम नोटिस कम्प्लीट करते हैं थर्ड यूज ओफ इंडरेक्ट स्पीच एंड पेशी वोईश नोटिस राइटिंग में हम अधिक से अधिक इंडरेक्ट स्पीच और पेशी वोईश्य सबंदित शेंटेंस का समाविश करते हैं और जो नहीं करना है वो है परस्नल प्रोनाउंस लाइक आई एंड वी आई एंड वी का यूज अक्सर हम नोटिस राइटिंग में नहीं करते हैं और फिफ्ट पॉइंट है यूज ओफ थार्ड परसन थार्ड परसन लाइक ही शी या दे का यूज हम इसमें करते हैं इने की पॉइंट्स को ध्यान में रखे हमारा नोटिस राइटिंग होता है अब हम आगे नोटिस राइटिंग के प्रोपर फॉर्मेट पर विष्टार से चरचा करते हैं नोटिस के फॉर्मेट में सबसे महले एक बोक्स मनाया जाए तैसा की पॉर्ड में मना हुआ है और उपरी उपर नेम ओप ओर्गिनाइजेशन नोटिस किस संस्ता द्वारा किस संगटन द्वारा लिखा जा रहा है बनाया जा रहा है और उस संस्ता का नाम जहां पर हम उसके बाद नोटिस शब्द लिखा जाएगा और नोटिस इस विशे पर लिखा जा रहा है क्या सूजना देने के लिए नोटिस हम बना रहे है उसका टाइटल या हेडलाइन हम लिखेंगे और बाद में लेट एंड साइड में डेट जिस डेट को नोटिस निकाला जारा नोटिस बनाया जारा है उसका डेट लगाएगे डेट के नीचे बोडी ओफ नोटिस शारी सूचनाए जो हम देना चारे नोटिस में वो बोडी के तौपिक पर आएगी लास्ट में ही नेट साइड में ही शिगनेचर चंस्ता के जिसे ओपिसर द्वारा नोटिस निकला जा रहा है उसके शिगनेचर लेम उसका नाम और डेजी नेशर उसका पद यहां पर अंत में लिखा जाएगा तो इस परकार से एक है फोर्मेट हुआ जिसको ध्यान म रखिये हम कोई साभी नोटिस बना सकते हैं स्टुडेंट्स कोड एग्जम में कॉस्टन किस परकार से फुटत किया जाता है नोटिस राइटिंग के लिए इसका एक एग्जम्पल पर लिया गया है यू आर दे सेक्रेटरी ओफ स्कूल काल इन यूर इसकूल नेक्स्कूल दें तो भी हैल नेक्स मंथ राइट राइट नोटिस फौर ने क्विट्पल एप इसकूल ऑफ यू पउजता कोर्षन में कि आप इसकूल कलब के इसक्रेटरीय टेकर अरेके शेक्रेटरी होने के नाते आप के विद्यले में नेक्स्ट मंथ év graduate वार्षिकोत्सों कायोजन किया जाना है उसे एनॉल फंक्षन है तू शूचनाए या उसे एनॉल फंक्षन में भाग लेने के लिए आप अपना नाम कहा निखाएं किस दिन होगा इसके बारे में एक नोटिस बनाना है जो आपके विद्याले के नोटिस बोर्ड पर लगाए जाएगा रायत आनॉटिस फोर्डा इस्प्ले बोर्ड आपके श्कूल के लिए डिस्प्ले बोर्ड पर यह नोटिस लगाए जाएगा और नेक्स्ट मन्ते आफका एनॉल फंक्सल का आयोजन किया जाना है यह एक प्रसं का अंसर इस परकार से बने गा जीपिएस स्कूल कोटा नोटिस शब्द दिखना या 19th मैं 2020 डेट का जिकरिया होगा एनॉल फंक्शन जो की कारेकरम डिशाइड है इस जिस तु कोटा नोटिस्ट शब्द दिखना इसन दिखना शुल फंक्शन विल बेहन नॉल फ्स्त गॉन तुम फ्स्त खुम एंट रवनचों कोटा इस्ट क्रॉट्ब्स दिखना अध्यूटर अधर्ट अच्छना यज चिफ डेट अच्छ एवर्सूट ट्यूट एवर् देखेट लेया प्लास टीचांगा, साइन नितिल सेक्रेट ले, जीपीए स्कूल कोटा, जी संस्ता के द्वारा नोटिस निकाला जाता है, संस्ता का नाम उपरीव पर नोटिस शब्द लिखा जाएगा, डेट आ गया, अनुल फंक्शन जो की प्रोग्रेम डिशाइड है, श सुचित क्या जाता है, कि श्कूल का वार्षिक उत्साव, विल भी हेल्ड ओन फर्स्ट जोन 2020, एक जुन 2020 को रखा गया है, ज्यारा बज़े प्राते से दोपर एक बुझेट तक, श्तान रावन जोग, कोटाज बिस्टिक कलक्टर, मिस्टर रोईट गुपता, विल ग्रेस कोटा जिल्ले के जिला कलक्टरम होदरे स्रीमान रुएट गुपता जी चीफ गेस्ट के रूप में ख़दा रहेंगे, एवरी स्टुडेंट नीड्स टू कलक्ट देया, बैर पासेज फ्रूम बैर प्रास्टीचर, अपने अपने कुक्सा ज्यापक से अपने पास बात करे इना पास के नुमती नहीं होगी, सहे नोगे नितिन सेक्रेटरी, जो कि जी पीएस स्कुल कोटा के सेक्रेटरी उस कल्ब के है, तो इस प्रकार से ये क्वेस्टन कम्प्रीट होता है, पूरे अर्गेसी बोर्ड शीनर क्लास में चार अंख प्रात के जा सकते, थेंक्स